दोस्तों, अगर आप लोगों को फोटो और वीडियो बेच के पैसा कमाने में इंटरेस्ट है तो teaching doc channel को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के हिट करके सारे नोटिफिकेशन ऑन कीजिए मेरे stock photography guide सबसे पहले देखने के लिए।
And here I come. नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे हो? मैं हूं डॉक्टर अरिंदम और आप देख रहे हैं the teaching doc. और आज इस Video में हम लोग डिस्कस करेंगे कि iStock और Getty Images में क्या difference है, क्या फर्क है। बहुत लोग जो शुरुआत करते हैं stock photography में या बहुत लोग थोड़ा बहुत जान चुके हैं, उन लोगों को एक क्वेश्चन बहुत ट्रबल करता है कि Shutterstock तो ठीक है, अडोबी stock ठीक है, लेकिन एक website है उन लोगों को पता है वो Getty Images है, लेकिन हम हमेशा बोलता हूँ, मैं बोलता हूँ कि iStock तो क्या है, दो क्या अलग है, दो क्या एक है? हम लोग Getty Images में है, कैसे iStock में जा सके, कैसे हम लोग iStock में है, कैसे Getty Images में जा सके? तो ये सारा बहुत कुछ सवाल है। तो हम लोग एकदम विदाउट एनी डिले चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन, ये दो एजेंसी क्या एक ही है या अलग है? तो ये दोनों अलग एजेंसी है, है ना। पहले क्या था, big stock and Shutterstock, ये दो अलग एजेंसी था। अब Shutterstock ने बिग stock को खरीद लिया। ऐसे ही iStock पहले अलग एजेंसी था, Getty Images अलग एजेंसी था, लेकिन अभी Getty Images ने iStock को खरीद लिया है। और Getty Images के website के इंटरफेस के जरिए, मतलब E S P dot Getty Images dot com, वहां पे कभी भी iStock का नाम ही, नामो निशान नहीं है, लेकिन हम लोग iStock में ही कंट्रीब्यूट करते हैं। लेकिन कोई कोई ऐसे जो लोग Getty Images में कंट्रीब्यूट करते हैं, तो ये क्या मसला है? तो बात यह है कि Getty Images एक एकदम एक्सक्लूसिव एजेंसी है। iStock में भी एक्सक्लूसिव नॉन एक्सक्लूसिव ऑप्शन है। नॉन एक्सक्लूसिव मैं ऑलरेडी पहले बोल चुका हूं Video में कि आप एक ही फोटो हर एजेंसी में अगर पोस्ट कर रहे हो तो वो नॉन एक्सक्लूसिव लाइसेंस में हुआ, वहां पे आपको पैसे कम मिलेंगे। लेकिन आप अगर एक्सक्लूसिव बन जाते हो तो मतलब वो फोटो आप iStock में ही कर पाएंगे और कहीं जगह पे नहीं कर पाएंगे, तो उसमें थोड़ा आपको रॉयल्टी ज्यादा मिलेगा। इससे बढ़कर एक और कैटेगरी है जो है एक्सक्लूसिव फोटोग्राफर। मतलब एक्सक्लूसिव फोटोग्राफर क्या होता है, आप ओनली iStock में ही करेंगे फोटो अपलोड और कोई दूसरी जगह पर फोटो ही अपलोड नहीं कर पाएंगे। एक्सक्लूसिव फोटो मतलब क्या है, मैं Shutterstock में कर रहा हूं एक non exclusive photo, Adobe stock में कर रहा हूं non exclusive photo and iStock में दे रहा हूं मेरा एक एक्सक्लूसिव फोटो जो मैं और कहीं पे नहीं दूंगा। तो दो कॉन्सेप्ट अलग है, एक्सक्लूसिव फोटो और एक्सक्लूसिव फोटोग्राफर। तो Getty Images ऐसा पहला एजेंसी था जो एक्सक्लूसिव फोटोग्राफर चीज पे बहुत फोकस करता है। हम लोग यूज करते हैं royalty free model, Getty Images में होता है राइट्स मैनेज्ड मॉडल। तो ये दो मॉडल क्या है, अलग क्या है, ये आपको जानने का कोई जरूरत नहीं है। एक ही चीज आपको जानना है कि Getty Images में आप ऐसे फ्रीली ज्वाइन नहीं कर पाएंगे। उन लोग आपका बहुत सारा एजेंसीज में आपका अगर अपना website है, फ्लिकर में अकाउंट है, प्रो अकाउंट है मेनली, या फिर istock में आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिल रहा है, वो देख के उन लोग Getty Images में आपको इनवाइट करेंगे। तो ये इनविटेशन बेस्ड है, कोई भी सीनियर मेंबर एक जूनियर मेंबर को नॉमिनेट कर सकते हैं, उसके बाद Getty Images के रिव्यूअर्स आपको सिलेक्ट करेंगे। तो it is not free. And जहां तक मुझको पता है Getty Images में आपका एक थोड़ा मेंबरशिप फीस भी लगता है, आपको बहुत पैसे मिलेंगे क्योंकि बहुत सारे प्रो एजेंसीज जो है, leading multimedia agency, news agency, सारे प्रॉपर Getty Images से ही फोटो उठाते हैं। तो बहुत ऐसे में जो सवाल आता है, मैं खुद एंड मेरे बहुत सब्सक्राइबर्स iStock में फोटो कंट्रीब्यूट करते हैं, तो ऐसे में क्या हम लोगों का सेल बहुत कम हो रहा है? हम लोगों को Getty Images में कैसे एक्सपोजर करना है, हम लोगों को Getty Images में चांस कब मिलेंगे? वेल, चांस तभी मिलेंगे अगर Getty Images वाले आपका पोर्टफोलियो को बहुत पसंद करते हैं तो। लेकिन ये कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। मैं दो साल से stock photography कर रहा हूँ, मैं बस iStock में ही सेल करता हूँ, लेकिन iStock भी Getty Images का एक पार्टनर है, जैसे IEM भी Getty Images का एक पार्टनर है। तो आपका अगर बहुत अच्छा एक इमेज है iStock में, तो वो Getty Images के थ्रू भी लोग एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन कुछ ऐसे images है, कुछ ऐसे सेक्शंस है जो ओनली Getty Images में ही मिलेंगे और वहां पे आप एक्सेस नहीं कर पाएंगे आप अगर Getty Images के मेंबर नहीं है तो। लेकिन ये बात को लेके अपना मतलब दिमाग खराब करने का कोई जरूरत है नहीं। हाँ, आपका पोर्टफोलियो में अगर बहुत अच्छा कंटेंट है, मतलब आप एक बहुत high quality camera and high quality lens से फोटो ले रहे हैं एंड हाई क्वालिटी कंटेंट है, रेलिवेंट कंटेंट है, तो it's guaranteed कि Getty Images आपको सिलेक्ट करेंगे। ऐसे बहुत लोग हैं जो Getty Images में ऑलरेडी सिलेक्टेड हो चुके हैं, शुरुआत उन्होंने iStock में ही किए थे। एक और जरिया है Getty Images में घुसने के लिए, वो है आप जब पहली बार iStock में अकाउंट साइन अप कर रहे हैं, contributor app by Getty Images, mobile app एक ही है, तो वहां पे आप अगर पहला टेस्ट photos देना पड़ता है ना, पहला दस फोटो, आपका वो दस फोटो अगर माइंड ब्लोइंग हुआ, मतलब एक बहुत शानदार क्वालिटी का हुआ, तो आप ऑटोमेटिकली Getty Images में ही सिलेक्टेड हो जाएंगे। मुझे iStock में सिलेक्शन मिला था। Ninety percent free stock photographer जो ऐसे है मेरी तरह, आपकी तरह और मेरी तरह, उन लोगों को नाइन iStock में ही सबमिट करते हैं। mobile से जो फोटो ले रहे हैं भैया, ये एकदम बात आप जान लीजिए, Getty Images only world class लोगों को ही चूज करते हैं। तो आप अगर कैजुअल mobile से फोटो ले रहे हैं, आपका फोटो बहुत अच्छा हो सकता है। मैं ऐसे कोई भी किसी को डिसरिस्पेक्ट नहीं करना चाहता हूं कि आपको डीएसएलआर लेना पड़ेगा, नहीं, बिल्कुल नहीं। आप अगर मजा आपको आता है फोटो खींचने में, आप अगर mobile से बहुत अच्छा रिजल्ट आपको मिल रहा है तो उसी से ही कंटिन्यू कीजिए, क्योंकि ऐसा कोई भी गारंटी नहीं है कि आपको Getty Images में सिलेक्शन आपका हो जाएगा आप अगर डीएसएलआर लेंगे तो। हाँ, लेकिन आपको अगर अपना Photography इंप्रूव करना है तो एक बहुत अच्छा डीएसएलआर, एक अच्छा प्राइम लेंस, ये सब एक अच्छा इन्वेस्टमेंट है, ठीक है। तो देखिए यही था एक शॉर्ट Video कि आपको कैसे Getty Images या iStock का जो फर्क है आपको ये जानना था, कंसेप्ट जो है आपको क्लियर करना था, ओके। तो आज का कोड ऑफ द डे, आप अगर Video अब तक देख रहे हैं तो आज का कोड ऑफ द डे है getty, ओके। तो मैं आप सबको बहुत ऑल द बेस्ट विश करना चाहूंगा कि आपका अगर फोटो क्वालिटी बहुत अच्छा है और फिर भी आपको iStock में मिला है, आपको बहुत जल्दी जल्दी Getty Images में सिलेक्शन मिल जाए। ऐसे कोई मेंबर है जो Getty Images में फोटो डाल रहे हैं, सिलेक्शन हुआ है और वो आप मेरा Video देख रहे हो तो मैं बहुत लकी हूँ, तो कमेंट में जरूर बताइएगा, ठीक है ना। तो Video को अगर पसंद आए Video तो थम्स अप जरूर दीजिएगा, ताकि जो नए दोस्त लोग हैं जिनके मन में ऐसा सवाल है वो भी ये Video देख पाएंगे और उनका सवाल भी आसानी से हल हो जाएगा, ठीक है ना। तो मिलते हैं आपसे वेडनेसडे को, अगले वेडनेसडे को एक एक्साइटिंग Hindi Video लेके, और this coming Saturday with an English Video. Till then bye and take care.